जय श्री राम दोस्तों, मैं Ashu anjana स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज दिनांक 8 मई 2023 सोमवार को आप देख रहे हैं ghonsla pashu mandi। दोस्तों अभी समय सुबह के 10 बज चुके हैं और दोस्तों आज थोड़ी पशु मंडी में गायों की आवक थोड़ी कम हुई है, जो हम आपको आगे वीडियो में बताएंगे। और दोस्तों आ, यह ghonsla pashu mandi Madhya Pradesh के उज्जैन डिस्ट्रिक्ट से 30 किलोमीटर की दूरी पर आगर उज्जैन जो मार्ग है, मुख्य मार्ग, यहाँ पर दोस्तों स्थित है। और आपने दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन प्रेस कर दीजिए, जिससे आने वाली अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। दोस्तों देख सकते हैं थोड़ी आज गायों की आवक कम हुई है दोस्तों। बाकी हम इस वीडियो में अच्छी अच्छी गाय को फिर भी टारगेट कर आप तक जानकारी पहुंचाएंगे। बने रहिएगा आप वीडियो के एंड तक। दोस्तों इसको देखते हैं, इन गाय को टारगेट करते हैं। दोस्तों ये भैया ghonsla pashu mandi में आए हैं, राजस्थान से गाय लेकर आए हैं भैया। इस गाय को देखते हैं, इसकी डिटेल लेते हैं। देख सकते हैं आप इसको। दोस्तों इसकी मांग भैया पैंसठ हज़ार बता रहे हैं, बाकी पचपन हज़ार के लगभग फाइनल हो सकती है। और इसको भी देख सकते हैं दोस्तों, ये भी दोस्तों पचास पचपन हज़ार के लगभग फाइनल हो सकती है। देख सकते हैं काफ़ी अच्छी गाय है और दूध इसका करीब करीब दस दस लीटर के लगभग दूध बता रहे हैं भैया, बीस लीटर के लगभग रोज़ का दूध बता रहे हैं। और राजस्थान से लाए हैं ये ghonsla pashu mandi में सेल करने के लिए गाय। और एक ये गाय भी देख सकते हैं दोस्तों, ये पैंतालीस पचास हज़ार के लगभग फा-, मतलब फाइनल हो सकती है, फाइनल कीमत है इसकी। जो दोस्तों ये भैया ghonsla pashu mandi में आए हैं गाय लेकर, जो राजस्थान के रहने वाले हैं और यहाँ पर गाय सेल करने के लिए आए हैं। दोस्तों हमारी जो मैं अभी इस वीडियो में दोस्तों वॉइस ओवर कर रहा हूँ, क्योंकि जो हमने वीडियो शूट की थी वो थोड़ी किसी कारणवश माइक वो जो ऑडियो थी दोस्तों वो रिकॉर्ड नहीं हो पाई, इसलिए थोड़ी जानकारी थोड़ी वॉइस ओवर करके मैं आप तक जानकारी पहुंचा रहा हूं।
दोस्तों इसको भी देख सकते हैं, इसका भी सौदा चल रहा है। देख सकते हैं गाय की अडर क्वालिटी देख सकते हैं आप, क्या होता है सौदे में, बिकती है या नहीं बिकती है। भैया ने पैंतालीस हज़ार लगाए हैं इसके, पैंतालीस। और ये बच्चा है इसका, ताज़ी ब्याई हुई है दोस्तों, दुधारू गाय है। और दोस्तों यह पशु मंडी प्रत्येक सोमवार को लगती है घोंसला में। दोस्तों इसको देख सकते हैं, इस गाय को बीस हज़ार दोस्तों इसकी फाइनल कीमत है, फाइनल कीमत बीस हज़ार है दोस्तों इसकी। बाकी पाँच पाँच लीटर अभी का दूध बता रहे हैं। ghonsla pashu mandi की वीडियो देख रहे हैं दोस्तों आप। और पाँच पाँच लीटर के लगभग इसका दूध बता रहे हैं, चार पाँच लीटर अभी का। और आप अडर क्वालिटी देख सकते हैं दोस्तों, थन देख सकते हैं, थोड़ी एक थन में थोड़ी मिस्टेक है, थोड़ी एक थन में दोस्तों थोड़ी मिस्टेक है इसमें, बाकी कीमत ही कम ही है दोस्तों इसकी। इसको भी देख सकते हैं दोस्तों, इसको कवर किया है हमने, इसकी डिटेल आप तक पहुंचाएंगे। ये बच्चा है इसका। और गाय को आप गाय की अडर क्वालिटी को देख सकते हैं। ghonsla pashu mandi से लाइव वीडियो देख रहे हैं दोस्तों आप।
इसकी दूध के बारे में दोस्तों अभी ताज़ी ब्याई हुई है, लगभग दो तीन रोज़ का, तीन चार रोज़ का दोस्तों इसकी बच्चा है नीचे, बच्ची है बच्ची। और ये अडर क्वालिटी देख सकते हैं दोस्तों आप। करीब दोस्तों पैंतालीस हज़ार इसकी कीमत कर रहे थे दोस्तों। और दूध छः छः लीटर के लगभग बता रहे हैं। इसको देख सकते हैं दोस्तों, एक और जो बहुत अच्छी गाय दिखी है हमें। दोस्तों इसकी पचपन हज़ार रुपये मांग है, बाकी पैंतालीस हज़ार के लगभग फाइनल हो सकती है। और करीब इसके सात सात लीटर टाइम का दूध है दोस्तों, सात सात आठ आठ लीटर बता रहे थे। करीब चौदह पंद्रह लीटर रोज का दूध है। और काफ़ी दोस्तों अच्छी गाय है, मतलब इसके चारों थन एक समान है और देखने में भी बहुत सुंदर लग रही है। और हाइट वगैरह काफ़ी अच्छी है दोस्तों इसकी। देख सकते हैं आप वीडियो के माध्यम से, घोंसला पशु मंडी की वीडियो देख रहे हैं आप। देख सकते हैं दोस्तों चारों थन एक समान है, समान दूरी पर स्थित है। बाकी ये बच्चा है, बच्ची है दोस्तों। ये भी ताज़ी ब्याई हुई है, एक दो रोज का बच्चा है इसका। ये भैया लेकर आए घोंसला पशु मंडी में। और पैंतालीस हज़ार के लगभग दोस्तों फाइनल हो सकती है। और काफ़ी अच्छी लगी दोस्तों हमें ये गाय। और आप वीडियो के एंड तक बने रहिएगा दोस्तों। एक बार और देख लीजिए इसे, इसको देख सकते हैं दोस्तों। इसको कवर करेंगे, इसकी जानकारी लेंगे अभी।
इसका करीब ये भी इन्हीं भैया की गाय है। इसका करीब पाँच पाँच छः छः लीटर के लगभग टाइम का दूध बता रहे हैं और चालीस चालीस हज़ार इसकी फाइनल कीमत बता रहे हैं। चालीस हज़ार के लगभग फाइनल हो सकती है दोस्तों ये। देख लीजिए, काफ़ी अच्छी गाय है।
आंचल देख सकते हैं दोस्तों इसके।
आंचल देख सकते हैं आप, थनों की बनावट देख सकते हैं। और दोस्तों, आपने अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और एक इसको भी देख लीजिए। इस की तीस हज़ार के लगभग फाइनल हो सकती है। ये भी यही भैया लेकर आए हैं घोंसला पशु मंडी में। दोस्तों, आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल पर आपने फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन प्रेस करें और दोस्तों अपने आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है तो शेयर कीजिए। जो गाय से अपने घर पर जो पशुपालन भाई है उन तक वीडियो पहुंचाए।